दोस्तो अगर आपको डॉक के बारे में कोई भी इंपरमेशन चाहिए तो सब्सक्राइब कीज़े हमारा चानल एट्मिक्स बेल आइकोन के उपर क्लिक कीज़े लेट्रस डॉग हेल्ट नौलज वीडियो और फिश हेल्ट नौलज वीडियो देखे सबसे पहले हे नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सभी का हमारा आपके चानल पर एट्मिक्स में आशा करता आप और आपके पैट सेल दी होंगे दोस्तो आज हम बात करने वाले मोस्ट पॉपिलर ब्रीड अमिरिकन बुली के बारे में और जानेंगे इनके बारे में कुछ इंटरस्टिंग तो दोस्तो ऐसी वीडियो के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजेगा और आपको अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक शेर जरू किजेगा चलिए दोस्तो शुरू करते वीडियो को दोस्तो अमेरिकन बुली का ओरिजिन युनियाटे स्टेट अप अमेरिका से और इनको बहुत साथ नामों से जाना जाता है जैसे कि बुली पीट और अमेरिकन बुली पीट और दोस्तो इन डॉक्स को 1980 से लेके 1990 के बीच जुंडा गया था और इन डॉक को फैमिली डॉक कमपेनियन किया गया था तकि ये फैमिली के साथ अच्छे से रह सके और अमेरिकन बुली काफी मस्कुलिर डॉक होते है और काफी एनरजी से भरे हुए डॉक होते है इसलिए जादा कर लोग इसे हलक का नाम देते हैं क्योंकि ये हलक की तरह इसकी बोड़ी होती इससे जादा करके ऑनर इसका नाम हलक रखते हैं अमेरिकन बुली का हेड साइज काफी बड़ा होता है और दोस्तों अमेरिकन बुली कई टाइप के होते हैं जैसे कि अमेरिकन स्टैंडर्ड बुली ये डॉग अपने ओनर के लिए बहुत ही रोटेक्टिव और लॉयल डॉग होता है और अपने ओनर के साथ अच्छा बॉंड बना लेता है और जो दूसरा टाइप है वो है अमेरिकन क्लासिक बुली और इनके लक्षन अमेरिकन बुली की तरह होते हैं और इन डॉक के अंदर मास्क की मात कोटे होते और आसानी से मीडियम साइज या फिर स्मॉल साइज के घर के अंदर आसानी से रह सकते अमेरिकन एक्स्ट्रेम बुली और यह बुली डॉक सारे बुली डॉक की तरह ही सेम होते और जो नेक्स टाइप का है वह अमेरिकन एक्सेल बुली और यह डॉक बाकी बुली क बुली के आपको कौनसा अच्छा लगा मुझे कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा और यह सभी डॉग एकदम लॉयल पौफादार और अपने ओनर के प्रतिक काफी लॉयल होते है अमेरिकन बुली अपने फैमिली के लिए काफी प्रोटेक्टिव और लॉयल होते है और इस दोब को अपनी फैमिली के साथ रहना काफी अच्छा लगता है इसलिए आप जितना हो सकें इस् डॉक के साथ अपने फैमिली के साथ रहने दीजेगा इसको अकेला चोड़के ना जार और अमेरिकन बुली को ट्रेनिंग देना काफी आसान और इज़ी होता है जल्डी वाले से बीड़ जाता है फिर चाहे सामने कोई भी हो इसलिए इस डॉक को as a guard dog भी कई लोग रखते हैं और यह आपके घर की और आपकी सुरक्षा काफी अच्छे से कर लेगा और यह डॉक मेडियम साइज घर में और लाफ साइज घर में आसानी से रह सकते बट इस बात का ध सबमें काफ प्रिफरंटच साइच और ह होती है क्लासिक बुली में में मेल को ती होती है 18-19 एंच और फिमेल की हैंत होती है 17 इंच से कम और female में होती है 16 इंच से कम और extreme bully की बात करें तो इनकी size और height कुछ fix नहीं होता और American extreme bully की बात करें तो इन में male में होती है 20 इंच से जादा और female में होती है 19 इंच से जादा और American bully की lifespan की बात करें तो आठ से लेके 12 साल के बीच होता है और इन dog का coat होता है और short coat होता है इसलिए आप week में एक या दो बार इसी brushing कर सकते है और दोस्तों इन dog को अगर आप baby के साथ पहले से socialize करें तो काफी अच्छा रहेगा फिर आगे जाके babies के साथ अच्छे से रह सकेगा और इन dog को socialize करना बहुत ही important है ताकि आगे जाके आपको कोई दिक्कत या problem नहीं आ सकेगी और बाकी dog के साथ भी आसानी से रह सकेगा तो आप चाहे तो इसे garden या अपने कोई family member के साथ या फिर कोई और dog आपके friend या family के साथ हो तो उनके साथ इसे socialize जरूर किजेगा उनके साथ इसको time spend जरूर किरने जीजेगा जैसे की खेलना, खुझना, मस्ती करना जिसके आगे जाके ज़्यादा एक्रिस्यू नहीं होगा और जल्दी से socialize और जल्दी से सबके साथ भूल मिलके अच्छे से रह सकेगा और दोस्तो इन dog की price की बात करें तो ये 25,000 से लेके 45,000 तक आपको आसानी से मिल जाएगा इससे ज़्यादा या कम भी हो सकता है और ये dog काफी safe है इसलिए अगर first time dog ओनर हो तो आप इसे आसानी से buy कर सकते बट आपको इसको रोज training, socialize जरू करना पड़ेगा ताकि आसानी से आपकी बात माने और अच्छे से एक family dog बना रहे और इन dog के उपर आप खाने पीने में जरूर से ध्यान दिजेगा ताकि आके ताकि इसकी health काफी अच्छे से grow करे तो दोस्तो आशा करता हूँ American Bulli के बारे में कुछ interesting बाते हैं कुछ interesting fact मैंने बताया आपको अच्छे लगे है तो दोस्तो ये वीडियो को like और share जरूर कीजेगा और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चनल को subscribe नहीं किया तो नीचे जो red color का बटन है उसको जरूर प्रेस कीजेगा और बाजी में bell icon के उपर भी जरूर दबाईएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो अप्लोड करें उसका notification आपको मिलता रहे और आप अच्छे से वीडियो देख सकेगे और आपको और भी information मिलती रहेगी अगर आपकी मन में कोई doubt एक question है तो आप मुझे instagram पर भी follow कर सकते या फिर comment में भी पूछ सकते instagram पर मेरा page 8mix वहाँ पर भी जाके हमें follow और message कर सकते वहाँ पर भी में नए और interesting update देता रहता हूँ तो दोस्तों आशा करता आपको वीडियो अच्छी लगी तो मिलते ऐसी interesting वीडियो के साथ thank you for watching